कहानी की शुरुआत में कुछ आधार दिखाते हुए फाउंडेशन ने चार परजीवियों को लाने के लिए अपना शिप भेजा है, लेकिन उन्हें खबर मिलती है कि अंतरिक्ष से लौटते वक्त स्पेस शिप क्रैश्ड हो गया है और पता नहीं उस स्पेस शिप में जो परजीवी थे वो बचे भी या नहीं। उन्होंने तुरंत वहां पुलिस भेजी। वे उस जगह की जांच करने लगते हैं। जब पुलिस वहां पहुंचती है तो हम देखते हैं कि उन चार परजीवियों में से एक किसी के शरीर में छिपा होता है। वह उस व्यक्ति के शरीर को अपना बनाता है। नई रहने योग्य दुनिया के लिए जगह की खोज करते समय लाइफ फाउंडेशन एक बायो इंजीनियरिंग निगम से कनेक्टेड एक जांच सिम्बियोटिक लाइफ फॉर्म्स में शामिल एक की खोज करती है। वे चार नमूने वापस पृथ्वी पर लाते हैं, लेकिन एक नमूना बच जाता है और जहाज मलेशिया में हो जाता है। खोज दल बच गए नमूने को ढूंढने में सक्षम नहीं है, लेकिन स्पेसशिप पर अंतरिक्ष यात्रियों में से एक आश्चर्यजनक रूप से दुर्घटना स्थल के पास जीवित पाया गया है। अंतरिक्ष यात्री को अस्पताल ले जाने के लिए एम्बुलेंस में ट्रांसफर किया जाता है। सिम्बायोट अंतरिक्ष यात्री के शरीर को अपने कब्जे में ले लेता है और एम्बुलेंस को दुर्घटनाग्रस्त कर देता है। सिम्बायोट नर्स के शरीर में रहता है और उसमें मानव शरीर को ठीक करने की क्षमता होती है। सिम्बियोट को लिफे फाउंडेशन का मिलता है और वह उसकी ओर बढ़ता है। सिम्बियोट मांस का भूखा है और एक शरीर से दूसरे शरीर में बदलता रहता है और अपने डेस्टिनेशन की ओर बढ़ता रहता है। लाइफ फाउंडेशन अन्य तीन को करता है और उन्हें सैन फ्रांसिस्को में अपनी शोध सुविधा में ले जाता है, जहां CEO Carlton Drake a genius आविष्कारक और inventor and experiments on symbiotes करने वाले लाइफ फाउंडेशन के नेता को पता चलता है कि सिम्बायोट्स ऑक्सीजन के बिना जीवित नहीं रह सकते हैं। सांस लेने वाले मेजबान जो अक्सर सहजीवन को रिजेक्टेड कर देते हैं जब तक कि वे संगत न हो, लाइक ऑर्गन ट्रांसप्लांट। खोजी पत्रकार एडी ब्रॉक ने अपनी मंगेतर एनी वेइंग के पास मौजूद एक क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स में ड्रेक के ट्रायल्स के बारे में पढ़ा, जो लाइफ फाउंडेशन के लिए मुकदमा बचाव की तैयारी में शामिल एक वकील है। ब्रॉक ने ड्रेक पर आरोप लगाया कि वह अपने फंडेड स्पेस एक्सप्लोरेशन करने के लिए एक अंतरिक्ष साम्राज्य और एक फार्मास्यूटिकल साम्राज्य चलाता है। वह समाज के सबसे वीकर सेक्शंस को पैसे का लालच देकर अपनी कंपनी के ड्रग टेस्ट्स के लिए भर्ती करता है और उनमें से कई लोग अपनी जान गंवा देते हैं। इसके कारण ब्रॉक और वेइंग दोनों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा। एज अ रिजल्ट वेइंग ने अपना रिश्ता खत्म कर दिया। श्रीमती चेन एक सुविधा स्टोर की मालिक हैं, जहां ब्रॉक दुकानें चलाता है। एक दिन स्टोर में चोरी हो जाती है और ब्रॉक छिपने के अलावा कुछ नहीं कर पाता। श्रीमती चेन ब्रॉक का बहुत करती हैं। छह महीने बाद ड्रेक मनुष्यों के साथ सफल सहजीवन प्राप्त करने के करीब पहुंच रहा है। स्किर्थ ने अभी अभी खरगोशों पर पशु परीक्षण पूरा किया था और ड्रेक उसका ह्यूमन ट्रायल्स शुरू करना चाहता था, जबकि उसे लगा कि यह बहुत जल्द होगा। स्किर्थ जानता था कि सहजीवन होने के लिए मेजबान और सिम्बियोट के बीच एक आदर्श मेल आवश्यक है। यदि मेल सही नहीं होता है तो मेजबान मर जाता है, जिसका मतलब है कि सिम्बायोट्स के लिए एक आदर्श मानव मैच मिलने से पहले कई इंसान मारे जाएंगे। ड्रेक का एस्टिमेट है कि यदि मनुष्य विदेशी जीवन रूप के साथ सहजीवन प्राप्त कर लेते हैं तो वे भी सिम्बायोट्स की तरह अंतरिक्ष में रहने में सक्षम हो सकते हैं। ड्रेक चाहता है कि नेक्स्ट टेस्ट उड़ान में ह्यूमन ट्रायल्स विषय उनके अंदर सिम्बायोट के साथ अंतरिक्ष में उनके जीवित रहने की संभावना की जांच करें। ड्रेक के वैज्ञानिकों में से एक डोरा स्किर्थ ब्रॉक से कॉन्टैक्ट करती है जो ड्रेक के तरीकों choosing random humans during the experiment और उन्हें मौत के घाट उतारना से डिसअग्री है और ब्रॉक को बेनकाब करने में मदद करना चाहता है। स्किर्थ का कहना है कि वह सीधे पुलिस के पास नहीं जाएगी, क्योंकि उसे अपने परिवार और अपनी जान का डर है। स्किर्थ ब्रॉक को बताता है कि अंतरिक्ष में ड्रेक की जांच से ग्रह पर विदेशी जीवन वापस आ गया। स्किर्थ ब्रॉक को सबूत खोजने के लिए रिसर्च फैसिलिटी में घुसने में मदद करता है और उसे पता चलता है कि उसकी एक परिचित मारिया नाम की एक बेघर महिला ड्रेक के टेस्ट सब्जेक्ट्स में से एक बन गई है। ब्रॉक मारिया को बचाने का प्रयास करता है, लेकिन वह उस पर हमला करती है और सिम्बियोट उसके शरीर से उसके शरीर में हो जाता है, जिससे वह मर जाती है। ब्रॉक भाग जाता है सुपर ताकत, गति और चपलता का प्रदर्शन करके, लेकिन जल्द ही वह अजीब डिस्प्लेड सिम्टम्स करना शुरू कर देता है, अत्यधिक भूख, कूड़ेदान से बाहर खाना और शौचालय से बाहर पीना, और मदद के लिए वेंग के पास पहुंचता है जब उसे अपने अंदर आवाजें सुनाई देने लगती हैं। सिर, उसका नया प्रेमी doctor Dan Lewis Reid Scott Brock की जांच करता है और सिम्बायोट की खोज करता है। इस बीच ड्रेक ने स्किर्थ को उसके के लिए मार डाला। ड्रेक ने स्किर्थ को उस व्यक्ति का नाम भी बताया जिसे उसने सुविधा में लाया था, हर रिमेनिंग कैप्टिव सिम्बायोट के सामने उजागर करके, जो अंततः मर जाता है। यह ब्रॉक के अंदर सिम्बायोट को एकमात्र ज्ञात जीवित नमूना के रूप में छोड़ देता है। ड्रेक ब्रॉक से सिम्बायोट को रिसीव अगेन करने के लिए भाड़े के सैनिकों को भेजता है, लेकिन यह ब्रॉक के शरीर के चारों ओर एक राक्षसी प्राणी के रूप में प्रकट होता है जो हमलावरों से लड़ता है। सिम्बियोट से ब्रॉक को हमलावरों से बचाता है और उसे गोलियों और अन्य जीवन घातक स्थितियों से बचाता है। शहर के बाहर आश्रय लेते हुए सिम्बायोट ब्रॉक के साथ कम्युनिकेशंस करता है और खुद को venom के रूप में पेश करता है। यह बताता है कि धूमकेतु एक इन्वेडर शक्ति है जो नई दुनिया की खोज कर रही है, जहां सिम्बायोट्स निवासियों को अपने कब्जे में ले सकते हैं और खा सकते हैं। venom ब्रॉक को छोड़ने की पेशकश करता है यदि वह सिम्बायोट्स को उनके लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद करता है, और ब्रॉक जल्द ही उन सुपरनैचुरल का आनंद लेने लगता है जो सिम्बायोट उसे देता है। ड्रेक के अपराधों का सबूत देने के लिए ब्रॉक उसके वर्क प्लेस में घुस जाता है, लेकिन बाहर निकलने पर वह स्वाट अधिकारियों से घिर जाता है और भागने के लिए एक बार फिर रूप बदल लेता है। वेंग इस चेंज को देखता है और ब्रॉक को लुइस के ऑफिस में वापस ले जाता है, जहां वे ब्रॉक को बताते हैं कि सिम्बियोट धीरे धीरे उसके आंतरिक अंगों को सड़ रहा है। ब्रॉक यह भी स्वीकार करते हैं कि सिम्बियोट की दो कमजोरियां हैं, तेज आवाज और आग। हालांकि सिम्बायोट का दावा है कि अंग क्षति उनके सहजीवन का एक निश्चित हिस्सा है। वेंग एक एमआरआई मशीन का उपयोग करके सिम्बायोट को काफी समय तक कमजोर कर देता है ताकि ब्रॉक इससे अलग हो सके। फिर ब्रॉक को ड्रेक के आदमियों ने पकड़ लिया। इस बीच चौथा सिम्बियोट दंगा एक शरीर से दूसरे शरीर पर छलांग लगाते हुए मलेशिया से सैन फ्रांसिस्को तक अपना रास्ता बनाता है। यह ड्रेक के साथ जुड़ता है, जो बाकी सिम्बियोट्स को इकट्ठा करने और उन्हें पृथ्वी पर लाने के लिए लाइफ फाउंडेशन के स्पेस प्रोब में दंगा लेने के लिए अग्री होता है। वेंग से venom के साथ बंध जाता है ताकि वे ब्रॉक को मुक्त कर सकें। जब ब्रॉक और venom फिर से एक दूसरे से जुड़ जाते हैं तो venom कहता है कि उसे ब्रॉक के साथ अपनी बातचीत के से पृथ्वी को अपनी तरह से बचाने में मदद करने के लिए कॉन्फिडेंट किया गया है और यह जोड़ी वेंग की मदद से दंगा और ड्रेक को रोकने का प्रयास करती है। जहर जांच को क्षतिग्रस्त कर देता है, जिससे उसमें विस्फोट हो जाता है और दंगा तथा ड्रेक दोनों मर जाते हैं। वेंग का मानना है कि इसके बाद ब्रॉक अब venom से बंधा हुआ नहीं है और विस्फोट में सिम्बियोट की भी मृत्यु हो गई। हालांकि यह जोड़ा गुप्त रूप से एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है और अपराधियों को मारकर शहर की रक्षा करने के लिए निकल पड़ा। ब्रॉक पत्रकारिता में भी लौटता है और एक मिड क्रेडिट दृश्य में उसे जेल में बंद सीरियल किलर क्लेटस कसाडी का इंटरव्यू करने के लिए किया जाता है, जो भागने पर मासकर का वादा करता है।